Hello and welcome back. For the first time in the history of Bihar, the economy survey was presented in the year 2006-7 by Sushil Modi. क्या ये बात सही है? हाँ। बिहार के इतिहास में सबसे पहली बार इकोनॉमिक सर्वे को प्रेजेंट किया गया था 2006-7 में, किसके द्वारा? सुशील मोदी के द्वारा। लीडिंग डिस्ट्रिक्ट्स देखिए, प्रोड्यूसर ऑफ वीट, देखिए अब मैं कुछ लीडिंग डिस्ट्रिक्ट्स के नाम बताऊंगा, आपको बताना है कौन सा डिस्ट्रिक्ट है उसमें। गेहूं सबसे ज़्यादा कहाँ पे होगा? रोहतास में। गेहूं कहाँ पे होगा सबसे ज़्यादा? रोहतास में। भुट्टा मेज़ कहाँ पे होगा? कटिहार में। मछली सबसे ज़्यादा कहाँ होगा? मधुबनी में। और ग-, शुगर केन मतलब अरे गन्ना, ठीक है, शुगर केन केतारी, वो कहाँ पे होगा? वेस्ट चंपारण में। कहाँ पे होगा? वेस्ट चंपारण में। बवासीर ऑफ बिहार कहाँ से इलेक्शन लड़ने के लिए गया है? वेस्ट चंपारण से। तो याद करो वहाँ पे गन्ना निकाल देंगे उसका जूस मिला करके, बवासीर ऑफ बिहार का। तो प्रोड्यूसर ऑफ वीट, वीट कहाँ पे होगा? रोहतास में। मेज कटिहार में, fish Madhubani, sugar cane west Champaran में। So leading districts producer wheat, wheat का प्रोड्यूसर कौन है? सब लीडिंग रोहतास, मेज का कटिहार, फिश का मधुबनी और शुगर केन वेस्ट चंपारण। EPIP का फुल फॉर्म क्या है? Export promotion industrial park. EPIP का फुल फॉर्म क्या है? Export promotion industrial park. Export promotion industrial park. Mobile app launched by agriculture department to provide digital farmer services, क्या नाम है? Bihan. Mobile app launched by agriculture department to provide digital farmer services. So कौन सा मोबाइल ऐप है जिसने, अ, ड-, अ, बिहार में डिजिटल फार्मर सर्विसेज लॉन्च करने के लिए, अ, ये मोबाइल ऐप है, उसका नाम क्या है? बिहान। महावीर वाज ट्वेंटी फोर्थ और लास्ट तीर्थंकर, क्या ये बात सही है? हाँ बिल्कुल सही है। महावीर ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकर थे और लास्ट तीर्थंकर थे और पहला तीर्थंकर ऋषभदेव था। अ, वीर कुंवर सिंह ये कहाँ के थे? भोजपुर बिहार के लिए थे। वीर कुंवर सिंह ये कहाँ के थे? भोजपुर बिहार के थे। वर्क्स ऑफ कबीर दास, कबीर दास के वर्क्स हैं उनको याद कर लीजिए क्योंकि पूछ लेता है कौन किसका काम है। तो कबीर दास है उसके लिए उनके पांच काम पॉपुलर काम है। पहला है बीजक, दूसरा है सखी ग्रंथ, फिर है कबीर ग्रंथावली, कबीर ग्रंथावली तो नाम से पता है कबीर ग्रंथावली तो कबीर दास का ही होगा। बीजक, सखी ग्रंथ, कबीर ग्रंथावली, फिर अनुराग सागर और कबीर के दोहे। देखो इसमें तो देखो कबीर कबीर लिखा हुआ है तो ये तो कबीर दास का ही होगा। तो पहले दो नाम याद कर लो, कबीर ग्रंथावली और कबीर के दोहे, ये हो गया। फिर अनुराग सागर, दो दोस्त है मेरे, एक अनुराग है एक सागर, दोनों को मिला दीजिए, दोनों के में शादी हो गई, दोनों के मैरिज हो गए, they are lovely couples. So Anurag और सागर, ये किसने लिखा? अ, कबीर दास ने लिखा। और फिर बीजक, फिर साखी, सखी ग्रंथ, ये दो तो नाम याद है। तो बीजक, सखी ग्रंथ, कबीर ग्रंथावली, अनुराग सागर, कबीर के दोहे। The major part of Kabir's work was collected by the fifth sixth Sikh Guru, Guru Arjan Dev, and incorporated into Sikh scripture Guru Granth Sahib.
The major part of Kabir's work was collected by fifth Sikh Guru, Guru Arjan Dev, and incorporated into the Sikh scripture Guru Granth Sahib. क्या हुआ, कबीरदास का जो मेजर काम था ना, उसको किसने इनकॉर्पोरेट किया था? फिफ्थ सिख गुरु ने किया था। उसका नाम क्या था? गुरु अर्जन देव ने। और उसको इनकॉर्पोरेट करके उसको किस में डाला? गुरु ग्रंथ साहिब में डाल दिया। The United Nations General Assembly announced on 15th June 2007 that it adopted a resolution which declared that 2nd October will be the celebrated will be celebrated as International Day of Non-Violence. क्या ये बात सही है? 2nd अक्टूबर को क्या होता है? गांधी जयंती होती है। तो गांधी जयंती, गांधी जी नॉन वायलेंस को ज़्यादा प्रमोट करते थे, इसीलिए क्या हुआ, 15 जून 2007 को यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने, UNGA, United Nations General Assembly ने ये अनाउंस किया और कि, कि उसने एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है कि सेकेंड अक्टूबर को हर साल international day of non violence मनाया जाएगा। सोनपुर मेला, हरिहर क्षेत्र मेला। सोनपुर मेला का दूसरा नाम क्या है? हरिहर क्षेत्र मेला। ये नवंबर में ऑर्गेनाइज होता है। कॉन्फ्लुएंस ऑफ गंगा एंड गंडक के ऊपर है। चंद्रगुप्त मौर्य 340 से 297 BC use to buy elephants and horses across the river Ganges. तो चंद्रगुप्त मौर्य थे वो यहाँ पे हाथी और घोड़े खरीदते थे। 340 से लेकर 297 बीसी इनका टाइम पीरियड है, 340 से 297 बीसी, ठीक है। So use to buy elephants and horses across the river Ganges, Sonpur Mela. हा, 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 क्या, और उसका दूसरा नाम क्या है? हरिहर क्षेत्र मेला। रिकैप करते हैं। For the first time in the history of Bihar, the economic survey was presented in the year 2006-7 by Sushil Modi. Leading districts producer of wheat, Rohtas, maize, Katihar, fish, Madhubani, sugarcane, West Champaran. EPIP का फुल फॉर्म है export promotion industrial park. Mobile app launched by agricultural department to provide digital farmer services, Bihan. Mahavir was 24th और लास्ट तीर्थंकर, true. Veer Kunwar Singh, Bhojpur, Bihar. Works of Kabir Das, Bijak, Sakhi Granth, Kabir Granthavali, Anu-, Anurag Sagar, Kabir ke Dohe. The major part of Kabir's work was collected by the fifth Sikh Guru, Guru Arjan Dev, and incorporated into the Sikh scripture Guru Granth Sahib. The United Nations General Assembly announced on 15th June 2007 that it adopted a resolution which declared that 2nd October will be celebrated as International Day of Non-Violence. Sonpur Mela, Harihar Kshetra Mela, November, Ganga and Gandak, Chandragupta Maurya 340 से 297 BC, used to buy elephants and horses across the river Ganges. See you in the next video. Till then, bye.